नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र गौतम और आप देख रहे हैं D N P India. Ghaziabad में एक समस्या सबसे पुरानी है जिसके लिए बहुत सी सरकारें बदल गई, लेकिन वो समस्या आज तक हल नहीं हो पाई है। हम बात कर रहे हैं गाजियाबाद में डंपिंग ग्राउंड को लेकर। इस वक्त हम राजनगर एक्सटेंशन में मौजूद हैं और यहाँ पर फिलहाल एक डंपिंग ग्राउंड बनाया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो गाजियाबाद शहर का कचरा है वो यहाँ पर घेरा गया है। लेकिन यहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं वो इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं और उनका कहना है कि यहाँ कूड़ा नहीं डालना चाहिए, क्योंकि यहाँ अगर कूड़ा डालते हैं तो आसपास के रहने वाले लोगों को तमाम समस्याएं ऐसी हैं जिनको जिनसे उनको जूझना पड़ेगा। तो क्या वो समस्याएं हैं, किस लिए ये चाहते हैं कि यहाँ ना डले, इन तमाम चीज़ों के लिए हम इन्हीं महिलाओं से बातचीत करते हैं। जी, शुरुआत आपसे करते हैं, क्या नाम है आपका?
जयंती बनर्जी।
हाँ जयंती जी, क्या दिक्कत आ रही है जैसे जिस तरह से यहाँ पे अब एक डंपिंग ग्राउंड बनाया जाए?
ये आप देख ही रहे हैं क्या हालत हो रही है। हमने नगर आयुक्त को बुला के सर्वे करवाया, उन्होंने सर्वे किया, उन्होंने बोला ये हमारे से नहीं डल रहा है। जिस दिन वो लोग आए थे यहाँ जे सी बी खड़ी हुई थी, सर्वे के बाद वो हट गया, ठीक है। और ये रात को सारा कूड़ा डलता है, ये सारा फ्रेश डला हुआ है और इतनी स्मेल आती है। हम सामने मिडोस विस्टा में रहते हैं, हम सबको बहुत तकलीफ आती है।
भैया हम अपने घर के विंडो शटर्स ओपन नहीं कर
ये
बंद कर।
पा रहे हैं।
देखिए, आप सामने पहले देख सकते हैं ये जो फ्लैट हैं यहाँ के ये रहने वाले लोग हैं और यहाँ से महज सौ से दो दो सौ मीटर की दूरी यहाँ पर होगी जहाँ इन लोगों को परेशानी है। जी आप बताइए, क्या नाम है आपका?
प्रत्याक्षा नाम है मेरा भैया, मैं रहती हूँ मीटोज विस्टा सोसाइटी में। हम लोग इतने परेशान हो गए कि अपने घर के शटर विंडो नहीं खोल पा रहे हैं। हमारे बच्चे को यहाँ बस स्टॉप है, यहाँ पे खड़ा होना बहुत मुश्किल हो गया है। बच्चे का प्लेग्राउंड भी यही है। हम लोग को आने जाने में इतनी डिफिकल्टी हो रही है, हम क्या बताएं भैया। दिन रात ये बदबू जा जा के ना दिमाग खराब हो गया, लिटरली हम परेशान हो गए हैं। और यहाँ पे डंपिंग ग्राउंड नहीं बनना चाहिए बिल्कुल भी।
अच्छा, आप बताइए, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम गीता सिंह है।
गीता जी, ये कब से डल रहा है यहाँ कूड़ा?
ये करीब बीस पच्चीस दिन से डल रहा है। पहले मॉडल स्कूल तक हम लोग घूमने आया करते थे, कोई बदबू वगैरह नहीं होती थी, लेकिन जब से ये डंपिंग होना शुरू हुआ बदबू इतनी ज़्यादा आती है कि घूमना तो घूमना, घर में रहना भी मुश्किल हो गया है। बालकनी में खड़े होकर कपड़े सुखाना बहुत मुश्किल है, बाहर निकलना मुश्किल है। हम लोग अपनी शटर बंद रखते हैं। तो प्लीज़ इस डंपिंग को रुकवाइए, हमारी आपसे करबद्ध प्रार्थना है।
अच्छा, आप बताइए, आपका क्या नाम है?
प्रियंका पाटिल।
अच्छा, नगर आयुक्त के अलावा भी क्या और भी अधिकारियों से आपकी बात हो पाई है?
हाँ जी, कई बार हो चुकी है। अब बस हम यही चाहते हैं जल्दी से जल्दी हम लोगों को इस कूड़े से जो है निजात मिल जाए, क्योंकि सुबह के टाइम ये जगह मॉर्निंग वॉक के लिए हो, होती थी, लेकिन अब इस स्मेल के कारण हम लोग मॉर्निंग वॉक नहीं कर पाते हैं।
अच्छा, ये बताइए, यहाँ के जो विधायक हैं उनसे बातचीत हो पाई है?
हाँ जी, उनसे बातचीत हो पाई है, पहले भी की थी काफ़ी टाइम पहले, तो ये हट गया था, अब ये दोबारा डाला गया है और अब ये चोरी छिपे डाला गया है। पहले चोरी सामने डालते थे, अब रात में डालते क्योंकि इतना तो हो गया था कि सामने नहीं है।
जब हम सुबह आए हैं यहाँ तब भी एक क्रेन आके
हाँ,
आप
कूड़ा डाल रही थी भैया, और अभी फिर से जो है हमारे रेजिस्ट करने पे, हमारे विरोध करने पे वो गई है, लेकिन ये रातों रात आके छुपा छुपी करके फेंक के जा रहे हैं कूड़े।
आ, कौन डलवाता है ये? गाड़ियों पे क्या लिखा होता है? नगर निगम लिखा होता है,
नगर निगम लिखा होता है, नगर निगम।
नगर निगम।
हाँ जी।
तो बिल्कुल देखिए यहाँ जो है नगर निगम की तरफ से कूड़ा डाला जाता है और जो कि यहाँ के जो लोग हैं वो बेहद ज़्यादा इससे परेशान हो चुके हैं। आप बताइए क्या नाम है आपका?
महिमा महिमा कपूर।
हाँ कपूर जी, ये बताइए जब इस तरह का कूड़ा डाला जाता है, क्या कहते हैं कि दिन में नहीं डलता, रात को डाल के चले जाते हैं, क्या इसकी भी शिकायत की है?
ये हम सारी शिकायतें कर चुके हैं। अगर आप यहाँ से सीधे जाएंगे तो ये तीसरा कूड़ा घर इस शायद एक मीटर दो किलोमीटर के एरिया में बन रहा है। पहले वहाँ आगे मिक्सुन वालों ने विरोध किया, सामने उनके बहुत बड़ा कूड़ा घर बना दिया था, इतने विरोध के बाद वो बंद हुआ। जहाँ पे बिल्कुल सामने एक बिल्डिंग है, बाजू में बच्चों का स्कूल बन रहा है, उसके बाजू में कूड़ा घर बनाया गया। थोड़ा सा आगे जाके जो सारा बिल्डिंग और रिहायशी इलाका है, जो उपजाऊ ज़मीन थी उसे बंद करके कूड़ा डाला जा रहा है। तो आप एक अच्छी खासी उपजाऊ ज़मीन का खराब करने के लिए किया जा रहा है आगे वाला जो। फिर यहाँ पे अब ये नया शुरू हो गया है। यहाँ पे हो क्या रहा है, सरकार ध्यान क्यों नहीं देती? यहाँ पे सोसाइटीज बना रहे हैं तो क्या कूड़ा घर भी पास में ही बना देंगे?
तो बिल्कुल देखिए इनका विरोध जायज़ है क्योंकि लोग जब मकान खरीदते तो इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। आप बताइए क्या नाम है आपका?
मेरा नाम उषा देवी है।
आ, ये बताइए अगर इसी तरह का कूड़ा डलता रहा तो फिर आगे क्या स्टेप करने वाले हैं?
आगे अभी तो अभी झेलना मुश्किल हो रहा है, आगे की तो हम बात क्या करें। अभी मेरे को जीना मुश्किल हो रहा है। मैं इधर वॉकिंग किया करती थी, अभी वॉकिंग करने निकल करने के लिए नहीं निकल पा रही हूँ। इतनी मैं परसों जब आई थी इतनी बदबू हो रही थी, मैं मास्क लगाए उसके बावजूद भी नहीं बर्दाश्त कर पा रही थी। अब बताइए मैं यहाँ पे कैसे रहूंगी? मेरे मेरा तो सामने में फ्लैट है, वहाँ मैं बाहर खड़ी नहीं हूँ, अगर विंडो भी नहीं खोलूंगी तो गर्मी में कैसे जी पाऊंगी? विंडो खोलनी पड़ती है और विंडो खोलूंगी तो बदबू आ रही है, घर घर में कैद हो कैद होके रहना पड़ रहा है। तो इस तरह से मतलब गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि सोसाइटी के पास में इस तरह, इस तरह से डंपिंग ग्राउंड नहीं होना चाहिए।
अच्छा, अब आप ये बताइए अगर यहाँ पर कूड़ा घर नहीं हटता है तो आगे आपका क्या स्टेप होने वाला है?
अभी तो हम सीधे बात करें, हम सब यहाँ धरने में बैठ जाएंगे, सड़क पे सड़क पे बैठेंगे।
सर ये देखिए, यहाँ पाँच सौ मीटर दूर स्कूल बना हुआ है, पाँच सौ मीटर दूर भी नहीं है।
बैठेंगे रात में। बिल्कुल हम सड़क पे उतर जाएंगे अगर जो ये नहीं हटता है यहाँ पर। हाँ, हमारा यही है।
ये सामने स्कूल है, स्कूल में भी तो दिक्कत आएगी।
तो बिल्कुल देखिए यहाँ साइड में अगर देखेंगे तो बिल्डिंग आपको दिखाई देगी, ये स्कूल की बिल्डिंग है और जिसकी जो दूरी लगभग पाँच सौ मीटर बता रहे हैं और इधर दो सौ मीटर दूर यहाँ जो लोग ये रहते हैं इनकी सोसाइटीज़ हैं। और कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि जब आप किसी भी तरह का इस तरह का कूड़े का निस्तारण के लिए जगह को चयनित करते हैं तो उसके बहुत से मापदंड होते हैं, लेकिन वो मापदंड सिर्फ कागज़ों पर किए जा रहे हैं, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत है वो आपके सामने है। गाजियाबाद से मैं Jitendra Gautam, D N P India.